रमन पांडे जुड़ गए हैं, सना के घर के बाहर से है। सबसे बड़ी हैरानी की बात है यहाँ पर रमन जी की जो पीड़ित है उसे नजरबंद कर दिया गया है, दो दो सब इंस्पेक्टर के पहरे में रखा गया है और दो सिपाही बाहर है। पूर्व डीजीपी जुड़े थे, उन्होंने इस बात पर हैरानी जाहिर की। क्या कुछ देख रहे हैं जरा वो हमारे दर्शकों को बताइए।
देखिए राहुल, सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि पुलिस का लॉजिक ये है कि इनके पास कॉल आई थी कि कुछ लोग की भीड़ यहाँ जमा हो गई है, इसलिए इनका लॉजिक ये है कि उनको सुरक्षा मुहैया कराने के लिए पुलिस यहाँ पर मौजूद है। लेकिन ये मैं आपको अपने बैकग्राउंड में दिखाता हूँ, ये मकान है वो एल तीन बटे तिरसठ, ये आ, दो मंजिला मकान है और ग्राउंड फ्लोर, फर्स्ट फ्लोर और सेकंड फ्लोर बना हुआ है, जिसमें ग्राउंड पे सना रहती थी। आप सीधे देख सकते हैं वहां ताला बंद है। अभी कुछ देर पहले मकान मालिक भूपेंद्र से हमारी बातचीत हुई है, उनसे तमाम सवाल पूछे गए। उनका ये कहना था कि हाँ, कभी कभी आते थे वो यहाँ पर और आना जाना रहता था। और आज सुबह उनकी वाइफ आई थी, मकान मालिक को सुबह पुलिस आई, फिर पता चला, तमाम मीडिया से पता चला। एक चीज़ उन्होंने ये कही कि अभी वो ग्राउंड फ्लोर पर सना मौजूद हैं जो यहाँ किराए पर रहती हैं और उनकी उनके पास तीन चार महिला पुलिसकर्मियों को लगाया गया है। पुलिस का लॉजिक ये है कि महिला पुलिसकर्मियों को उनकी सुरक्षा के लिए लगाया गया है, लेकिन साफ तौर पर जाहिर है, अभी सुबह हमने एक्स डीजीपी और तमाम आला अधिकारियों से बातचीत की थी, उसमें किसी को इस तरह से नजरबंद करना ये बिल्कुल गैरकानूनी है जो कि पुलिस कर रही है।
नहीं, कोर्ट हो गई है क्या? अदालत का काम करेगी क्या पुलिस? एक तो सीधे गोली मार रही है रमन जी, सीधे गोली मारी गई है और उसके बाद नजरबंद किया जा रहा है।
पहली बात, मैंने पुलिस से बात करने की कोशिश की <clears throat> जी, मैंने पुलिस से बात करने की कोशिश की। यहाँ जो पुलिसकर्मी मौजूद हैं, जो एसएचओ हैं, जो अधिकारी हैं, वो बात करने की स्थिति में नहीं है।
हम्म
मैंने उनको अपना परिचय दिया, वो बात करने की स्थिति में नहीं है और इस समय यहां से अब धीरे धीरे जा रहे हैं। अंदर चार पुलिसकर्मी मौजूद हैं। महिला पुलिसकर्मी क्यों मौजूद हैं, घर में क्यों नजरबंद किया गया है, गैर कानूनी है। एक तरफ पुलिस आम आदमी का एनकाउंटर करती है, दूसरी तरफ उसकी जो मेन मेन गवाह है, जो कि अहम कड़ी साबित हो सकती है, उसको यहां पर नजरबंद किया गया है। मैंने पूछा कितने वक्त तक उनको नजरबंद किया जाएगा, पुलिस ने मेरे सवाल को टाल दिया और पुलिस ने कहा उनको नजरबंद नहीं किया गया है, उनको सुरक्षा मुहैया कराई जा रही है, इसलिए चार महिला पुलिसकर्मियों को यहां रखा गया। सवाल ये उठता है, Bharat Samachar ये सवाल उठाता है कि आखिर एक घर में जहां बाहर किसी तरह का कोई खतरा नहीं है, इतनी बड़ी वारदात हुई है, प्राइम एक एविडेंस है एक, उसको इस तरह से पुलिस के पहरे में क्यों रखा गया है? इसका जवाब कौन दे कौन देगा? इसका जवाब एसएसपी साहब देंगे, इसका जवाब डीजीपी साहब देंगे, या इसका जवाब यूपी का पुलिस महकमा देगा?
बिल्कुल निश्चित तौर पर यह अहम सवाल है जो हमारे एग्जीक्यूटिव एडिटर रमन पांडे लगातार पूछ रहे हैं कि सना को आखिरकार इतनी सुरक्षा क्यों दी गई है। और हो सकता है कि पुलिस के पीछे लॉजिक ये हो, चूंकि जब पुलिस ही गोली मार रही है सीधे तौर पर, तो हो सकता है कि पुलिस से ही खतरा हो, इसलिए सुरक्षा दी गई हो। लेकिन पूरी तरह से हर मूवमेंट पर उसकी निगरानी रखी जा रही है। क्या रमन जी कोई उससे मिल सकता है? कोई आ जा रहा है तो उसको रोका जा रहा है? क्या हो रहा है जरा बताइए हो आप ये भी।
सुनिए सुनिए सुनिए, मैं अपने कैमरामैन को कहूंगा कि अभी जहां से मैं लाइव दे रहा हूं, मेरे बैकग्राउंड में सना का घर है और मेरे लेफ्ट साइड में कुछ पुलिस वाले खड़े थे। मैं कैमरा पैन करवा रहा हूं, देखिए अब वो नजर नहीं आ रहे हैं, वो गायब हो गए यहां से, वो यहां से गायब हो गए।
हम्म
यहीं खड़े थे, यहीं खड़े थे, यहीं पुलिस वाले खड़े थे। जैसे ही मैंने कैमरा रोल करना शुरू किया है वो गायब हो गए हैं। जैसे ही मैंने सवाल किया है कि इस घर में नजरबंद क्यों किया गया है, वो गायब हो गए हैं। देखिए दूर दूर तक उनका पता नहीं है, कहीं दूर तक पता नहीं है। पुलिस की अकाउंटेबिलिटी सिर्फ इतनी है कि यहां पे मीडिया को बाइट देने से, अंदर जाने से रोक रहे हैं, जो कि गैर कानूनी तरीके से एक तरह से नजरबंद करके रखा गया है। उस गवाह को जो अहम कड़ी साबित हो सकती है पुलिस द्वारा आम आदमी का जो एनकाउंटर हुआ है उस केस में।
बिल्कुल निश्चित तौर पर वहां कुछ लोग और भी मैं देख रहा हूं, तमाम लोग हैं। क्या वो सादी वर्दी में कुछ पुलिस वाले हैं या आसपास के रहने वाले लोग हैं? जब आप वहां पहुंचे तो क्या उन्होंने बताया सना?
नहीं, आसपास के रहने वाले,
अच्छा, सना के बारे में उन्होंने क्या इंफॉर्मेशन?
आसपास के रहने वाले हैं। मैं उनसे बात, मैं उनसे बात, मैं उनसे बात करने की कोशिश कर रहा हूं। आसपास के रहने वाले। आप, आप, आप अंकल, आपका शुभ नाम?
क्या कहना है इन सब चीज़ों से?
नहीं, आप केवल सिर्फ ये बता दीजिए कि मतलब आप सुबह से क्या हैपनिंग हो रही है, आप अपना नाम मत बताइए।
यहाँ बिल्कुल शांत वातावरण था ना, आगे पीछे कोई इस चीज़ की संभावना नहीं थी। ये पूरा प्रत्यक्ष जो घटना घटी उसका दृश्य ये बताता है कि जानबूझ के ये घेर के मारा गया।
नहीं, आप यहाँ पे क्या देखा आपने सुबह सुबह सुबह?
यहाँ हमने सब कुछ सही देखा, पुलिस अपनी नहीं, हम हम अंदर नहीं देखे क्या है, लेकिन यहाँ फॉर्मेलिटी करने आई पुलिस चली गई।
नहीं, पुलिस ने नजरबंद करके रखा हुआ है, मतलब अंदर, अंदर वो मौजूद है ना, आप लोगों को तो पता होगा,
हमें नहीं मालूम, हमें नहीं मालूम, हम देख नहीं पाए उनको।
आपको पता होगा। आप, आप यहां रहे। चलिए, कुल मिला जुला के यहां के जो लोग हैं उनका यही कहना था कि पुलिस आई और पुलिस चली गई। अभी मेरे सामने गई है पुलिस, मैंने उनको खुद कहा है कि आप लाइव पे आके कम से कम अपनी चीजों को क्लियर कीजिए, लेकिन जब इनके आला अधिकारी नहीं बोल रहे हैं तो ये बेचारे क्या बोलेंगे।
निश्चित तौर पर बोलने से बच रहे हैं। जब हमारे एग्जीक्यूटिव एडिटर रमन पांडे ने सवाल पूछा तो कैमरे से भागते नजर आए, दूर चले गए वहां पर पुलिसकर्मी। यहां पर अहम जानकारी दी है। आप हमारे साथ बने रहिए। अनूप कुमार लगातार हमारे साथ Vivek Tiwari के घर के बाहर मौजूद हैं, वहां से क्या अपडेट है अनूप, जरा बतलाइए हमारे दर्शकों को।
देखिए बिल्कुल राहुल, मैं बताना चाहूँगा कि यहाँ पे जो मृतक है उसकी जो माँ है वो यहाँ पे अभी पहुंची हुई है और पूरा जो परिवार है उसका जो रो रो कर बुरा हाल है, जो पत्नी है वो बार बार बेहोश।